इंडियन स्पाइनल इंजिरी सेंटर भारत में सबसे उननत स्पाइन, और्थोपेडिक, नियूरो मस्किलर, और्थ्रोस्कोपिक सर्जिकल सेंटर है ये सेंटर वीड की हड़ी की चोट और संबंधित बीमारियों वाले मरीज को व्याफक पुनरवास सेवाएं प्रदान करता है अपने बुनियादी अनुसंधान को मजबूत बनाने के लिए सेंटर प्रयासरत है ISIC एक प्रशिक्षन संस्थान और शिक्षन अस्पताल भी है यहां ग्राजुएट से लेकर मास्टर्स तक के कोर्सिस प्रदान किये जाते हैं साथ ही इंटर्णशिप करने का अवसर भी मिलता है सिपड़ के तहट दिव्यांग जनों के विभिन गतिविधियों को वित्तिय सहायता प्रदान की जाती है इनमें से एक है ISIC की सहायता योजना योजना की अनुसार भारत सरकार गरीब मरीजों के लिए प्रति दिन 25 मुफ्त बिस्तर उपलब्ध कराने के लिए ISIC का सहयोग करती है ISIC भी अपनी ओर से स्पाइनल इंजिरी वाले गरीब मरीजों को 5 निशुलक बिस्तर उपलब्ध कराता है मरीजों के वास्तविक भर्ती के आधार पर 25 बिस्तरों के लिए प्रति दिन 7,000 रुपए भारत सरकार द्वारा सहायता के रूप में दिये जाते हैं जब हमने इस होस्पिटल में आइड़िट कराया तो पतचला कि स्पाइन होता क्या है इन्होंने हमको बहुत सारा सपोर्ट किया पुलियोबील चेयर दी, एकसरसाइज उन्हों करवाई और हमको जीना सिखाया तब तब मैं तंदूस नहीं हो सकता है फिरी में इलाज होता है सेंटर में अंतर राष्ट्रिय मान्यता वाले योग्य डॉक्टर्स और चिकित्सकों की बड़ी टीम है यहां अत्याधुनिक पुनर्वास सेवाएं दी जाती है पुनर्वास सेवाओं में फिजियो थेरिपी, हाइड्रो थेरिपी, ओक्यूपेशनल थेरिपी और और ओर्थोर्टिक्स एवं प्रोस्थेटिक्स शामिल है भारत सरकार देश में अत्याधुने केवं किपायती स्वास्थे सेवाएं प्रदान करने के लिए कटि बद्ध है इसमें विशेश कर दिव्यांग जनों की जरूरतों का ध्यान रखा जाता है ISIC को दी जा रही वित्तिय सहायता इस ओर उठाया गया एक अभिनव कदम है भारत सरकार के समावेशी समाज बनाने की दिशा में ये एक महत्वकांग्शी पहल है